उदयपुर में आज क्या कुछ हुआ आप देखिए हमारे साथ। उदयपुर के भूपालपुरा थाना क्षेत्र के आयर स्थित छिपा मोहल्ला में चाकूबाजी की घटना सामने ही है। चाकूबाजी की घटना में देवर ने भाभी पर चाकू से हमला कर दिया और फरार हो गया। घायल महिला को एमबी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। आरोपी देवर ने भाभी के पेट और सर पर चाकू मारा था। आरोपी देवर सरफराज ने ऑटो में बैठी भाभी पर चाकुओं से ताबड़तोड़ हमला कर दिया। घटना की जानकारी मिलते ही भूपालपुरा थाना पुलिस मौके पर पहुँची है और आरोपी की तलाश में जुट गई है। पशुपालकों को मिली सौगात, अब एक फोन पर घर बैठे मिलेगी पशु चिकित्सा सुविधा। मोबाइल वेटनरी यूनिट और उन्नीस सौ बासठ कॉल सेंटर का शुभारंभ हुआ। पशुपालन विभाग में जिला कलेक्टर अरविंद पोसवाल और जिला प्रमुख ममता कुंवर ने किया शुभारंभ। उपनिदेशक पशुपालन डॉक्टर शरद अरोड़ा ने दी योजना की जानकारी। नगर निगम आज एक बड़ी कार्रवाई करते हुए हॉस्पिटल रोड स्थित हजारेश्वर कॉलोनी में बिना स्वीकृति भू उपयोग परिवर्तन कराए की जा रही व्यावसायिक गतिविधियों को लेकर आठ दुकानों को सीज किया है। निगम ने इन दुकानों को तीन महीने के लिए सीज किया है। नगर निगम की इस कार्रवाई को लेकर दुकानदारों में काफी आक्रोश देखने को मिला। दुकानदारों ने कहा कि निगम ने बिना नोटिस दिए उनकी दुकानों को अचानक सीज कर दिया है, जिनसे उनकी रोजी रोटी पर संकट आ गया है। नगर निगम की कार्रवाई के दौरान नगर निगम के अधिकारी और पुलिस जाब्ता, होमगार्ड मौजूद रहे। बंगाली समाज के दुर्गा पूजा के आज दूसरे दिन भूपालपुरा बंग स्थित भवन में सप्तमी पूजन का कार्यक्रम आयोजित किया गया। सप्तमी पूजन के दिन आज सुबह विशेष पूजा अर्चना की गई और उसके बाद सांकेतिक रूप से बलिदान किया गया और बलिदान कार्यक्रम के बाद भोग लगाकर प्रसाद वितरण किया गया। उदयपुर शहर में रह रहे बंगाली समाज के लोगों ने बताया कि बंग भवन में करीब चौंसठ वर्षों से लगातार बंगाली समाज द्वारा दुर्गा पूजा कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है और इस कार्यक्रम में उदयपुर में रहने वाले बंगाली समाज के लोग बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। ए सी बी की डूंगरपुर इकाई ने शिक्षाकर्मी रमेश कुमार कोटेड राजकीय प्राथमिक विद्यालय आरा तहसील बिछीवाड़ा को दस हजार रुपये रिश्वत राशि लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। आरोपी ने परिवादी का पेंशन प्रकरण तैयार कर भिजवाने की एवज में बीस हजार रुपये रिश्वत की मांग की थी। प्रस्तावित विधानसभा सलूम्बर उपचुनाव निर्वाचन प्रक्रिया को लेकर गठित विभिन्न प्रकोष्ठ प्रभारियों की बैठक। जिला निर्वाचन अधिकारी के निर्देशन में उप जिला निर्वाचन अधिकारी दीपेंद्र सिंह राठौड़ की अध्यक्षता में जिला परिषद सभागार में चल रही बैठक। विभिन्न प्रकोष्ठ प्रभारियों से ली अब तक की तैयारियों की जानकारी। उप जिला निर्वाचन अधिकारी ने निर्वाचन आयोग के नवीनतम दिशा निर्देशों से कराया अवगत। जिला परिषद सीईओ हेमेंद्र नागर सहित सभी प्रकोष्ठ के प्रभारी एवं सहप्रभारी रहे उपस्थित।
रावण परिवार के पुतलों को गांधी ग्राउंड मैदान में ले जाना शुरू हुआ। जानकारी के अनुसार आगामी शनिवार को विजयदशमी महोत्सव धूमधाम से मनाया जाएगा। पर्व को लेकर शहर में उत्साह का माहौल बना हुआ है। इसी कड़ी में सनातन सेवा समिति व श्री बलूचिस्तान पंचायत के अध्यक्ष नानकरम कस्तूरी, संयोजक हेमंत गखरेचा ने बताया कि बुधवार सुबह के सत्र में रावण, कुंभकर्ण, मेघनाथ एवं स्वर्ण लंका आदि को पृथक पृथक खंडों में ऊंट गाड़ी में रखकर शहर के शक्तिनगर के कम्युनिटी हॉल से रवाना किया जाएगा। रावण परिवार को लेकर Ashoknagar Menon road, Shastri circle, Ambedkar circle, Maharana Bhupal चिकित्सालय मार्ग, चेतक सर्कल, मोहता पार्क से महाराणा भूपाल स्टेडियम में पहुंचाया जाएगा। उन्होंने बताया कि विजयदशमी पर दोपहर साढ़े तीन बजे शक्तिनगर के सनातन धर्म मंदिर से शोभायात्रा आरंभ होगी। शोभायात्रा शहर के विभिन्न मार्गों से होते हुए शाम साढ़े पाँच बजे महाराणा भूपाल स्टेडियम पहुंचेगी। स्टेडियम में भव्य आतिशबाजी होगी। तत्पश्चात भगवान श्री राम द्वारा रावण, कुंभकर्ण, मेघनाथ के पुतलों का दहन होगा। इसके बाद राम भक्त हनुमान स्वर्ण लंका का दहन करेंगे। करीब चार दशकों से चांदी के सिक्के उपहार में देने का रिवाज बना हुआ है। जानकारी के अनुसार शादी विवाह, मांगलिक उत्सव, धनतेरस, रूप चौवदस, दीपावली, रक्षाबंधन, बहन बेटियां परिवार के सदस्य एवं शादी विवाह के मौके पर बरातिया के समूह को चांदी के सिक्के उपहार में देने का प्रचलन बना हुआ है। शहर के बड़ा घंटाघर स्थित कनिका ज्वेलर्स के डायरेक्टर गणेश डागलिया ने बताया कि करीब 40 वर्षों से लोगों में चांदी के प्रति रुझान बढ़ा है। धनतेरस दीपावली पर चांदी खरीदना शुभ माना जाता है। उन्होंने बताया कि एक ग्राम से लेकर एक किलो तक के चांदी के सिक्के बनाए जाते हैं। चांदी के सिक्कों पर जिस परिवार की ओर से चांदी के सिक्के उपहार में दिए जाते हैं, उसके नाम के डाई बनाई जाती है। उसमें चांदी के सिक्के ढाले जाते हैं। काम पूरा होने के बाद सिक्के लेने वाले मालिक को डाई लौटा दी जाती है। डागलिया ने बताया कि चांदी के सिक्कों के अलावा शादी विवाह के मौके पर बहन बेटियों को दहेज के सामान के रूप में चांदी के बर्तन देने की परंपरा चली जा रही है। चांदी के बर्तन उपहार में देने को शुभ माना जाता है। उन्होंने बताया कि बहन बेटियों के परिवार में यकायक आए आपदा के मौके पर चांदी के बने हुए बर्तन विक्रय करके बुरा समय निकाला जा सकता है। उन्होंने बताया कि हमारे प्रतिष्ठान पर शुद्ध चांदी के सिक्के एवं चांदी के बर्तनों में थाली, गिलास, कटोरी, जग आदि बर्तन गारंटी के साथ बनाए जाते हैं। प्रतिवर्ष दीपावली के अवसर पर हर परिवार को थोड़ी थोड़ी मात्रा में चांदी की खरीद करनी चाहिए। चांदी के भाव दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं। उन्होंने याद करते हुए बताया कि सन उन्नीस सौ पचानवे में चांदी के भाव मात्र छह हजार रुपये प्रति किलो उपलब्ध थी। वर्तमान में चांदी के भाव आसमान छू रहे हैं। थोड़ी थोड़ी चांदी खरीदने पर कुछ ही वर्षों में परिवारों के साथ चांदी का एक स्टॉक हो जाता है।
इस रात की सुबह नहीं होती जब तक हाथ में उसकी गर्माहट नहीं होती। चाय का प्याला अखबार साथ पुराना है, मिट्टी से जोड़ता है। खबरों की खुशबू से सारा घर महकता है, हर रंग में ढला कहानियों से किस्सों तक ले जाता है बेरोक टोक देश के हर हिस्से तक। ये हकीकत का आईना है, ख्वाबों को सच करके दिखाता है। दैनिक नवज्योति आपके लिए, आपके साथ।
ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए दैनिक नवज्योति। दैनिक नवज्योति के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं।